हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका यो स्मार्ट न्यूज़ चैनल में। बात करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर, मुंबई में लॉकडाउन को खत्म किया जा रहा है, उसी बीच एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है सामने से। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले एक चौंकाने वाली खबर कि महाराष्ट्र में लॉकडाउन तो खत्म किया जा रहा है, लेकिन मुंबई की लोकल ट्रेन में महिलाओं को रोक लगा दी। जी हाँ दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मुंबई हो रही है अनलॉक, लेकिन महिलाओं की लोकल ट्रेन में जाने पर रोक। बीएमसी की तरफ से शनिवार को अनलॉक की नई गाइडलाइन जारी की गई और उसमें बताया गया कि महिलाओं को लेकर एक विवादित फैसला, जी हाँ दोस्तों, जिसको लेकर काफी विवाद भी फैला हुआ है कि आखिरकार महिलाओं को लोकल में सफर करने की अनुमति क्यों नहीं दी जा रही है। जी हाँ दोस्तों, आम जनता के लिए लोकल ट्रेन शुरू हो जाएगी और ये नियम जो है कल से लागू भी हो सकते हैं, लेकिन महिलाओं के लिए इसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई, जिसको लेकर काफी ज्यादा विवाद उत्पन्न हो रहा है कि आखिरकार जो कामकाजी महिलाएं हैं वो कैसे काम पर जाएंगी। लेकिन जब इस बात की पड़ताल की गई तो इसमें पता चला कि सिर्फ कामकाजी महिलाओं के लिए, जी हाँ, लोकल में अनुमति होगी, बाकी की महिलाओं के लिए लोकल में अनुमति पहले चरण में नहीं मिलेगी। ऐसा फैसला बीएमसी के द्वारा लिया गया। बता दें आपकी जानकारी के लिए जो भी गाइडलाइंस जारी की जाएगी वो बीएमसी के द्वारा यानी स्थानीय प्रशासन के हाथों दे दी गई है कि कौन सी चीज खोलनी है, कौन सी चीज बंद रखनी है। तो ये फैसला बीएमसी के हाथों में और बीएमसी ने बड़ा फैसला लिया कि महिलाओं को लोकल में फिलहाल कुछ समय के लिए अनुमति नहीं मिलेगी। आमतौर पर अगर देखा जाए तो बाकी तमाम लोगों के वर्ग के लिए लोकल खुली रहेगी। इससे पहले भी महिलाओं के लिए जब फरवरी में लोकल शुरू हुई थी तो महिलाओं को अनुमति दी गई थी, लेकिन पुरुषों को थोड़े समय बाद दी गई। इसी को देखते हुए बीएमसी ने एक बड़ा फैसला लिया कि इस बार महिलाओं को अनुमति नहीं दी जाएगी, बल्कि आम जनता और पुरुष वर्ग के सभी लोगों को अनुमति दी जाएगी। नए नियम में आपको जी हां, लोकल के साथ साथ दुकान खोलने के समय में भी बदलाव किया जा रहा है, यानी कि जो दुकानें सुबह लेकर चार बजे तक खुलती थी उन दुकानों को अब बदलाव किया जा रहा है कि अब ये दुकानें शाम सात से लेकर दस बजे तक भी खोली जा सकती हैं, क्योंकि लंबे समय से दुकानें बंद होने की वजह से व्यापारियों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ और व्यापारी संगठन की मांग है कि अगर कोरोना की रफ्तार इतनी नॉर्मल है, यानी कि अगर देखें आंकड़ों के हिसाब से तो 24 घंटों में 700 के नीचे कोरोना के मामले मुंबई में निकल के आ रहे हैं, जिसकी वजह से लोकल ट्रेन से लेकर दुकान खोलने की तमाम चीजें शुरू हो चुकी हैं। तो अनलॉक की इस प्रक्रिया में महिलाओं को अनुमति ना मिलना, आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके हमें जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में।